हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, तो स्वागत है आप सबका Dr Counsellor Neet पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन AIQ round 3 के rules एंड रेगुलेशंस के बारे में बात करने वाले हैं कि AIQ round 3 में कौन-कौन बच्चा एलिजिबल है, क्या-क्या आपको AIQ round 3 में करना है, कैसे आपको पार्ट लेना है, चॉइस फिलिंग आपको कैसे करनी है और आपको अलॉट होने पे क्या होगा, नहीं अलॉट होने पे क्या होगा, Stray vacancy में कौन बच्चा एलिजिबल होगा, स्टेट के राउंड 3 में कौन बच्चा एलिजिबल होगा, सारा मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो आपको एंड तक देखना है, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है। जैसा कि आपको पता है कि राउंड 3 बहुत ही क्रूशियल राउंड है, इसमें चॉइस फिलिंग जो आप करोगे उसमें से अलॉट हो गई तो वो कॉलेज आपको लेनी पड़ेगी, या तो आपकी सिक्योरिटी मनी जाएगी या फिर आगे आप Stray vacancy में एलिजिबल भी नहीं होगे। तो वो समझदारी से चॉइस फिलिंग करना बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है चॉइस फिलिंग इस राउंड में। तो इस राउंड को आपको सीरियसली लेना है। अब तक जो भी गलती हुई वो डाइजेस्ट हो जाएगी, लेकिन इस राउंड में कोई भी गलती हुई वो डाइजेस्ट नहीं होगी। तो बेटर प्रेफरेंस लिस्ट अगर आपको चाहिए तो आप हमारी टीम से Paid Counselling भी करवा सकते हैं। प्राइसेज हमने काफ़ी डाउन कर दिए, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। AIQ round 3 और state round 3 stray vacancy जो भी राउंड आपके आगे बच्चे हैं वो सारे हम आपके करवा देंगे। तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो AIQ round 3 है, उसमें देखो सबसे पहले तो होगा registration, जो कि अभी ऑनगोइंग है। Registration किन बच्चों को करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। उन बच्चों को करना है कि जो न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक ऑल इंडिया के राउंड 1 या राउंड 2 में registration नहीं करवाया है, उन्होंने अभी तक registration करवाया ही नहीं है, Mcc की काउंसलिंग करवाई नहीं है, उन बच्चों को अभी आगे पार्ट लेना है तो वो न्यू registration करवा सकते हैं। दूसरे वो बच्चे हैं जिन्होंने एग्जिट किया था, एग्जिटेड फ्रॉम राउंड 2, यानी कि राउंड 2 में सपोज करो उनको कोई कॉलेज मिल गई, यानी कि मान लो कोई कॉलेज मिली है सिरोही या धौलपुर, जो भी कॉलेज आपको मिली ऑल इंडिया के थ्रू मैं बात कर रहा हूँ, किसी भी स्टेट में आपको मिली हो एआईक्यू के थ्रू, वो सीट आपने ज्वाइन नहीं करी है तो इसका मतलब है आपकी सिक्योरिटी मनी जो आपकी 5000 या 10,000 आपने दी थी वो आपकी फोरफिट हो चुकी है, यानी कि वो आपको वापस नहीं मिलेगा, आपका registration भी कैंसिल हो चुका है। तो ऐसे बच्चों को राउंड 3 में पार्ट लेने के लिए फ्रेश registration करवाना ज़रूरी है। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ऐसा सवाल करते हैं कि सर हमने State counselling के राउंड 2 में सीट ले रखी है, हम State counselling के राउंड 3 में ही रहना चाहते हैं, स्टेट में ही रहना चाहते हैं, अपग्रेड कराना चाहते हैं, तो भी क्या हमको एआईक्यू के राउंड 3 में registration कराना ज़रूरी है? नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। AIQ counselling state counselling अलग-अलग होती है। एआईक्यू में अगर आपको पार्ट लेना है तभी आप registration करवाओ, बाकी आप registration मत कराओ। और चॉइस फिलिंग में मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जो बच्चे स्टेट में ही कॉलेज लेना चाहते हैं, स्टेट में उन्होंने सीट होल्ड कर रखी है, स्टेट में अपग्रेड कराना चाहते हैं, उनका ऑल इंडिया में जाने का कोई मन नहीं है, तो वो चॉइस फिलिंग ऑल इंडिया में ना करें, जिससे कि सीट ब्लॉक ना हो। क्योंकि ऑल इंडिया वाले ऐसे हैं कि स्टेट के राउंड 2 में जिन बच्चों ने सीट ले रखी है उनको भी सीटें अलॉट करेंगे, फिर वो बच्चे जाके उन सीटों को ज्वाइन नहीं करेंगे, तो वो सीटें खाली रह जाएंगी जो कि Stray vacancy में आएंगी। तो इनसे क्या है, जो बाउंड्री लाइन वाले बच्चे होते हैं उनको नुकसान होता है, उनको राउंड थ्री में ही मिल जाती अगर वो बच्चे सीटें ब्लॉक ना करते। तो आपको सीटें ब्लॉक नहीं करनी है, दूसरे बच्चों का भी सोचना है। अगर आपका फिक्स है कि आपको स्टेट में ही रहना है, जाना ही नहीं है ऑल इंडिया में, तो आप चॉइस फिलिंग भी मत करना, आप ऑल इंडिया में कुछ भी नहीं करना आपको, आप ऐसे ही छोड़ दो, आपकी सिक्योरिटी मनी वापस आ जाएगी। तो ये registration के बारे में दो ही बच्चे को registration करना है, जिन्होंने एग्जिट किया था और जिन्होंने अभी तक कराया नहीं। जो बच्चे अपग्रेड करवा रहे हैं उन बच्चों को भी registration की ज़रूरत नहीं है, और जो बच्चे अभी तक कुछ अलॉट नहीं हुआ है वो बच्चों को भी registration करने की ज़रूरत नहीं है। जिन बच्चों ने राउंड वन में फ्री एग्जिट किया था, राउंड वन में फ्री एग्जिट किया था और राउंड टू में उनको कुछ नहीं अलॉट हुआ, अलॉट नहीं हुआ, तो उनको भी राउंड थ्री में फ्रेश registration करने की ज़रूरत नहीं है, वो भी डायरेक्ट एलिजिबल है। आपका registration तभी कैंसिल होता है जब आप राउंड टू में कोई अलॉटेड सीट को छोड़ते हैं। कोई सीट आपको अलॉट हुई है राउंड टू में और उसको आपने एग्जिट किया है, उसमें आप गए नहीं हो, रिपोर्टिंग आपने नहीं करवाई है, तभी आपका registration कैंसिल होता है। आपने उसको ज्वाइन करके अपग्रेड पे डाल दिया है तो भी आप डायरेक्ट एलिजिबल हो, registration की ज़रूरत नहीं है। आपको कुछ भी अलॉट नहीं हुआ था तो भी आप डायरेक्ट एलिजिबल हो, registration की आपको फ्रेश ज़रूरत नहीं है। सिक्योरिटी मनी इन कैंडिडेट को वापस देनी पड़ेगी जिन्होंने एग्जिट किया था पूरी की पूरी, जैसे कि पाँच हज़ार या दस हज़ार जो भी सिक्योरिटी मनी थी आपकी कैटेगरी वाइज वो आपको वापस देनी पड़ेगी। तो ये मैंने registration के बारे में बता दिया। अब नेक्स्ट है eligibility के बारे में कि देखो एलिजिबल कौन-कौन है। सभी बच्चे एलिजिबल हैं AIQ round 3 में, ऐसी कोई बात नहीं है। जो registration करवाएगा वो हर बच्चा एलिजिबल है। ऐसा कोई रूल नहीं है कि स्टेट के राउंड टू में जो बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं वो AIQ round 3 में एलिजिबल नहीं है, ऐसा कोई रूल नहीं है। बिल्कुल आप एलिजिबल हो, AIQ round 3 मना नहीं करता है। तो जो जो चॉइस फिल करेंगे उन सबको कॉलेजें अलॉट होंगी मेरिट के हिसाब से, अगर उनका Cutoff लिस्ट में नाम आता है तो, क्योंकि राउंड वन से टू, टू से थ्री अपग्रेडेशन है तो AIQ वाले बच्चों को तो मिलनी ही मिलनी है। और जो स्टेट के राउंड टू में जो बच्चे ज्वाइन कर रखे हैं और वो चॉइस फिलिंग करते हैं तो उनको भी अलॉट होगी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जो स्टेट के राउंड टू में ज्वाइन कर रखे हैं और स्टेट में ही उनको रहना है, राउंड थ्री तक अपग्रेड कराना है, AIQ से उनका लेना देना नहीं है, तो उनको चॉइस फिलिंग नहीं करनी है ताकि सीट ब्लॉकिंग को कम किया जा सके। फिर बात करते हैं अपन AIQ round 3 की सिचुएशन में कि आपने चॉइस फिलिंग कर दी। अब चॉइस फिलिंग आपको क्या है, इसमें सोच समझ के करनी है। आपको गलती से बीडीएस नहीं भरना है क्योंकि वो अलॉट हो गए, आप आगे एलिजिबल नहीं होगे। AIQ round 3 में कॉलेज अलॉट होता है, allotted, not allotted. Not allotted की सिचुएशन में ही आप Stray vacancy में जाते हो।
AIQ stray vacancy में आपको अलॉट हो जाता है यहाँ पे, चाहे बीडीएस हो चाहे बीएससी नर्सिंग हो। गलती आपने इतनी सी भी करी कि बीडीएस आपसे भर गया गलती से, सेम नाम होता है कि Vardhman Mahavir medical college, Vardhman Mahavir dental college, कई गलती से बच्चे भर देते हैं। अलॉट हुआ, आप stray vacancy के बारे से जाओगे और आपका राउंड थ्री भी ख़त्म, क्योंकि राउंड थ्री में आपको बीडीएस मिल गई, आप mbbs के भले ही मार्क्स हों आपके, तो आप यहाँ से बाहर हो जाओगे, AiQ counselling आपकी ख़त्म हो जाएगी। फिर आपके पास एकमात्र स्टेट का राउंड थ्री बचेगा। स्टेट के राउंड थ्री में कब जा सकते हो? इस अलॉटेड कॉलेज को छोड़ के, इसको एग्जिट किए हुए बच्चे ही स्टेट के राउंड थ्री में जा सकते हैं, और जिनको अलॉट नहीं हुआ है वो भी स्टेट के राउंड थ्री में जा सकते हैं। तो ये दो टाइप के बच्चे ही हैं जो स्टेट में जा सकते हैं। जिनको अलॉट हो गया और ज्वाइन कर लिया ना, वो स्टेट से ब्लॉक हो जाएंगे। ब्लॉक हो जाएंगे कहाँ से? स्टेट से एंड stray vacancy से, क्योंकि राउंड थ्री होता है फाइनल राउंड, इसमें एप्लीकेबल हो जाता है बॉन्ड अपने पे, बॉन्ड एप्लीकेबल हो जाता है, यानी कि जिस कॉलेज का जो भी बॉन्ड है, स्टेट की बॉन्ड पॉलिसी है, वो आपसे भरवा के रख ली जाती है और फाइनल आपका एडमिशन मान लिया जाता है। इसलिए राउंड थ्री में जो कॉलेज आपको मिल गई, मान लो किसी बच्चे को मिली मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज, तो उसने अगर वो ज्वाइन कर ली तो वो आगे एलिजिबल नहीं है, ना तो स्टेट के लिए ना ऑल इंडिया के लिए, किसी भी चीज़ के लिए वो एलिजिबल नहीं है। ज्वाइन करते ही उसका एडमिशन हो जाता है फाइनल, एडमिशन फाइनल हो जाता है यहाँ पे ज्वाइन करते ही। एग्जिट किया है तो एग्जिट किया है तो देखो स्टेट के राउंड थ्री के लिए तो एलिजिबल है, लेकिन stray vacancy के लिए एलिजिबल नहीं है। stray vacancy का रूल एक ही है कि राउंड थ्री में आपको सीट नहीं मिली होनी चाहिए, या तो ऑल इंडिया हो या स्टेट हो, दोनों ही हो। अगर मान लो ऑल इंडिया में किसी बच्चे को सीट मिल गई stray vacancy से बाहर, ऑल इंडिया राउंड थ्री की मैं बात कर रहा हूँ, स्टेट के राउंड थ्री में भी किसी बच्चे को सीट मिली, वो भी stray vacancy से बाहर। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि stray vacancy में वही बच्चे एलिजिबल है जिनको कोई भी सीट नहीं मिली हो, कोई भी सीट उन्होंने होल्ड नहीं कर रखी हो। हाँ, और यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट सवाल और आता है कि कोई बच्चा है, मान लो उसको राउंड टू में मान लो एक कॉलेज मिल रखी है, उसने ज्वाइन कर रखा है, उसने अपग्रेड पे डाला और उसको मान लो यही कॉलेज रह गई और एक कॉलेज ले रखी है, ज्वाइन करा, अपग्रेड पे डाला और उसकी बी कॉलेज हो गई। बी कॉलेज हो गई तो ये नई कॉलेज को जाके ज्वाइन कर ले, ये stray vacancy से बाहर है। नहीं ज्वाइन करता है तो भी ये बाहर है, ज्वाइन करता है तो स्टेट से भी बाहर है, नहीं ज्वाइन करता है तो स्टेट में तो है कम से कम। अभी किसी बच्चे की अपग्रेड नहीं होती है तो भी वो stray vacancy के लिए एलिजिबल नहीं है, ये आपको ध्यान में देना है। ये बहुत सारे बच्चों से गलती होती है, वो समझ लेते हैं कि अगर अपग्रेड नहीं हुई है राउंड टू से थ्री में तो हम stray vacancy के लिए एलिजिबल हैं, जबकि ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो अलॉटमेंट होगा ना, ये राउंड थ्री का ही अलॉटमेंट मान लिया जाता है।
अगर किसी बच्चे की अपग्रेड कॉलेज नहीं होती है तो जो पिछला अलॉटमेंट था वही अलॉटमेंट मिलता है, वो किसी दूसरे बच्चे को थोड़ी मिली है सीट, वो तो आपको ही मिली है और आपने राउंड थ्री की डेट तक होल्ड भी कर रखी है इस सीट को, तो इसलिए आप Stray vacancy में एलिजिबल नहीं हो। Stray vacancy का रूल ये है कि राउंड थ्री में किसी बच्चे को कॉलेज अलॉट नहीं होनी चाहिए, स्टेट और ऑल इंडिया दोनों की बात है, और राउंड थ्री तक किसी बच्चे के पास सीट होल्ड भी नहीं होनी चाहिए। राउंड थ्री के रिजल्ट तक की मैं बात कर रहा हूँ कि राउंड थ्री का रिजल्ट आया, किसी बच्चे ने राउंड वन की सीट को पकड़ के होल्ड अपग्रेड पे डालता डालता आया और अपग्रेड नहीं हुई तो भी वो एलिजिबल नहीं है, होल्ड कर रखी है इसका मतलब एलिजिबल नहीं है। और कौन कौन एलिजिबल है? राउंड वन में मान लो फ्री एग्जिट हुआ, फ्री एग्जिट किया किसी बच्चे ने राउंड वन में, राउंड टू में इसको कुछ नहीं मिला, राउंड थ्री में कुछ नहीं मिला, ये Stray vacancy के लिए है एलिजिबल, ये एलिजिबल है। राउंड वन में कुछ नहीं मिला वो भी एलिजिबल है, देखो कुछ नहीं मिला वो तो डायरेक्टली एलिजिबल है तीनों राउंड में, फ्री एग्जिट किया फिर आगे कुछ नहीं मिला वो भी एलिजिबल है। राउंड वन में मान लो कुछ नहीं मिला या फिर फ्री एग्जिट किया, एक ही बात है यहाँ तो। राउंड टू में मान लो किसी बच्चे को कॉलेज अलॉट हो गई ए और उसने कर दिया एग्जिट, फिर राउंड थ्री में उसको फ्रेश registration करवाना ज़रूरी है और उसको मान लो कुछ भी अलॉट नहीं हुआ तो भी वो Stray vacancy के लिए एलिजिबल है। ध्यान देने की बात है कि इस बच्चे ने एग्जिट किया था, इसके पास तो कोई सीट है ही नहीं अभी तक और उसको मिली भी नहीं राउंड थ्री में, यानी कि इसने होल्ड भी नहीं कर रखी और इसको राउंड थ्री में मिली भी नहीं, इसलिए ये क्या है, एलिजिबल है। बहुत सारे बच्चे यहाँ कंफ्यूज होते हैं इन दोनों चीज़ों में कि हमको मिल गई थी राउंड वन में, हमको मिल गई थी राउंड टू में, हमने ली नहीं कॉलेज, तो क्या हम Stray vacancy के लिए एलिजिबल है? बिल्कुल एलिजिबल हो। Stray vacancy का मतलब ये है कि राउंड थ्री में आपको नहीं अलॉट होनी चाहिए, प्लस में राउंड थ्री की जो डेट है रिजल्ट वाली उस तक आपके पास कोई सीट होल्ड भी नहीं होनी चाहिए, चाहे वो State quota की हो चाहे All india quota की हो, सीट होल्ड भी नहीं होनी चाहिए पुरानी। पहले ही रिजाइन कर दो आप राउंड थ्री से पहले, तब आप एलिजिबल हो। आपने होल्ड कर रखी है, रिजाइन कर दी तो आप बिल्कुल एलिजिबल हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं स्टेट के राउंड थ्री की। तो ऑल इंडिया के राउंड थ्री में मान लो किसी बच्चे को कॉलेज अलॉट हुई है और उसने एग्जिट किया है उसको, तो वो स्टेट के राउंड थ्री में एलिजिबल है बिल्कुल। यहाँ तो उसकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट होगी एग्जिट करने पे, सिक्योरिटी मनी फॉरफिट होगी, लेकिन स्टेट के राउंड थ्री के लिए बिल्कुल एलिजिबल है। Stray vacancy के लिए तो नहीं है खैर ऑल इंडिया के, लेकिन स्टेट के राउंड थ्री के लिए बिल्कुल एलिजिबल है। आप कॉलेज को छोड़ के जा सकते हो, लेकिन आपने ज्वाइन कर लिया इसी कॉलेज को तो आप स्टेट के राउंड थ्री में भी एलिजिबल नहीं हो, आप ब्लॉक कर दिए जाओगे। तो ये मैंने आपको सारा बता दिया है। स्टेट का Stray vacancy में भी सेम ही रूल है कि आपको कोई सीट होल्ड नहीं होनी चाहिए, चाहे AIQ हो चाहे स्टेट हो, और आपको round three all India state के राउंड थ्री में सीट नहीं मिली हुई होनी चाहिए। तो ये मैंने AIQ round 3 के rules एंड रेगुलेशन के बारे में बता दिया है। आपको सिर्फ ध्यान रखने योग्य बात यह है, इंपॉर्टेंट बात है कि आपको चॉइस फिलिंग समझदारी से करनी है, क्योंकि ये फाइनल है।
यहाँ पे मैंने बहुत बच्चों को फंसते हुए देखा है, हर साल फंसते हैं, बहुत सारे बच्चे फंसते हैं। यहाँ पे गलती कर देते हैं, जिनको वो कॉलेज नहीं लेना होता वो कॉलेज भर देते हैं बच्चे, फिर वहाँ पे ज्वाइन करने जाते हैं तो वो हालत देखते हैं कि कॉलेज तो बिल्कुल सही नहीं है, बहुत दूर है, खाने पीने की दिक्कत आ रही है, तो ऐसे कॉलेज को छोड़ देते हैं फिर वो बच्चे। और वो छोड़ देंगे, अब Stray vacancy के लिए एलिजिबल नहीं है तो उनको फिर दोबारा तैयारी करनी पड़ती है, रिपीट करना पड़ता है। तो आप क्या करो, ऐसे ही कॉलेज भरो जो आपको लेने ही लेने हैं। ऐसे मत भरो कि आप मान लो अंडमान निकोबार भर दिया आपने कॉलेज, आपको जाना ही नहीं है अंडमान निकोबार, तो फिर क्यों भरा, Stray vacancy के बारे से और गए आप। इससे बढ़िया अंडमान निकोबार आप भरो ही मत, आप Stray vacancy में तो एलिजिबल होगो, क्या पता इधर वाले कॉलेज मिल जाए Stray vacancy में। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। एक आपको B D S, B S C nursing ये कुछ भी नहीं भरना। अगर आप बाउंड्री लाइन वाले हो, आप सोच रहे हो कि मैं B D S, B S C nursing ले लूँगा, mbbs नहीं मिलेगा तो, तो आप ये चीज़ Stray vacancy में कर सकते हो। उसके बाद भी B D S, B S C nursing के लिए अलग से Stray vacancy कराए जाते हैं, अलग से राउंड होते हैं इनके लिए, तो टेंशन वाली बात नहीं, ये तो मिल जाते हैं। बहुत सारी सीटें खाली पड़ी रहती है, पहले ही नहीं भरती है इनकी सीटें। तो B D S, B S C nursing वाली कॉलेजें राउंड थ्री में बिल्कुल नहीं भरनी है आपको, Stray vacancy में, और बाद में भर देनी है आपको जो भी एक्स्ट्रा राउंड कंडक्ट होते हैं। तो ये चॉइस फिलिंग में ध्यान रखनी है। बेटर चॉइस प्रेफरेंस लिस्ट आपको बनानी है, अच्छे कॉलेज ही आपको चूज करने हैं। अगर आपको बेटर प्रेफरेंस लिस्ट हमारी टीम से बनवानी है, कॉलेजेस के बारे में जानना है आपको, कौन सा कॉलेज आपको मिल सकता है, कैसा आपको लेना चाहिए, कौन कौन से स्टेट प्रेफर करने चाहिए, तो उसके लिए आप हमारे नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पर भी दे रखे हैं। इन नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल आप मत करिएगा, कॉल हम उठा नहीं पाते हैं, तो व्हाट्सअप आप करिएगा इन नंबर पे कि Paid Counselling चाहिए, हम आपको एनरोल कर लेंगे। अभी के लिए प्राइसेस बहुत कम है, बेसिक प्लान है वो चौदह सौ निन्यानवे में कर रखा है और प्रीमियम प्लान है दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे में कर रखा है। इसमें कॉल की फैसिलिटी है और बेसिक वाले में कॉल नहीं है, ओनली व्हाट्सअप की फैसिलिटी है। प्रेफरेंस लिस्ट दोनों में पर्सनलाइज मिलेगी आपको, दोनों में हम कॉल पे बात करके प्रेफरेंस लिस्ट बनाने वाले हैं। आपको सारी कॉलेजेस की डिटेल बता के आपके मार्क्स के हिसाब से प्रेफरेंस लिस्ट बनाएंगे। पर्सनल लिस्ट बनेगी दोनों के अंदर ही, बेसिक में भी और प्रीमियम में भी। तो ये था आज की इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।